Hello guys, welcome back on my channel follow your passion. And आप सबको पता है हमने टीचिंग मेथड्स को स्टार्ट किया है, ऑफलाइन हम कंप्लीट कर चुके थे, ऑनलाइन में हमने लास्ट लेक्चर में मूक को कंप्लीट किया है। होप आपको मूक बहुत अच्छे से समझ आ गया, और जिसने नहीं देखा है तो लास्ट लेक्चर जाइए और देखिए मूक। और अब हम उसी को जो मूक का एक पार्ट है बहुत इंपॉर्टेंट, swayam और swayamprabha, उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। और बहुत ही अच्छे से शॉर्ट में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं उनको देखेंगे। बट उससे पहले मैं आपको ये पिक्चर दिखाना चाहती थी। आप देख सकते हैं ये swayam की साइट है और इस साइट पे प्लीज़ आप विजिट कीजिएगा, क्योंकि आप जो भी टॉपिक पढ़ते हैं उसको अपनी लाइफ से रिलेट करके पढ़िए, आप उसको कभी भी नहीं भूलेंगे। बिलीव मी, आपको कभी भी चीज़ों को क्रैम नहीं करना पड़ेगा अगर आप उसको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेट करेंगे। इस पे जाइएगा इस साइट पे और विजिट कीजिएगा, आप कभी भी नहीं भूलेंगे, क्योंकि आप इस पर जब विजिट करेंगे तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए ध्यान रहेगा कि हम उसकी विजिट पर भी गए थे तो क्या है वहाँ पर, क्या-क्या अवेलेबिलिटीज़ हैं, तो इस पर आप ज़रूर जाइएगा। इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए इमेज लगाई थी। अब हम स्टार्ट करते हैं इसके बारे में पढ़ना। swayam कब आया, कैसे आया, क्यों आया, swayamprabha में और swayam में क्या डिफरेंस है। यहाँ पर हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, swayam की फुल फॉर्म। swayam की फुल फॉर्म क्या है? Study webs of active learning for young aspiring minds, यानी कि यंग लोगों के लिए, उनके माइंड को एक्टिव करने के लिए एक्टिव लर्निंग वेब है, जो कि एक स्टडी की वेब है। तो ये भी एक मूक की तरह, मूक का ही एक पार्ट है, ठीक है, ऑनलाइन स्टडी है। ये लॉन्च किसने की थी? ये लॉन्च की थी हमारे ऑनरेबल फॉर्मर प्रेसिडेंट ने, जो उस टाइम पर थे, मिस्टर प्रणब मुखर्जी ने। और ये लॉन्च की गई थी 9 जुलाई 2017 को, और उस दिन संडे था। और ओकेज़न क्या था? गुरु पूर्णिमा। गुरु पूर्णिमा वैसे भी किसकी याद में मनाई जाती है? गुरुओं की याद में, इसीलिए ये उस दिन लॉन्च की गई थी। और इसमें मेनली फॉर डिजिटल जो लर्निंग ई एजुकेशन जो है इंट्रोड्यूस की गई थी। बट हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग हम दो ही पढ़ते हैं, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए कि उस दिन चार डिजिटल लर्निंग जो है ई एजुकेशन की इंट्रोड्यूस हुई थी, लॉन्च हुई थी। That is SWAYAM, swayamprabha और नेशनल अकेडमिक डिपॉजिटरीज और national digital libraries under the M H R Ds, ठीक है। उसके बाद जो swayam है वो क्या है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो रिस्पॉन्सिबल है ऑनलाइन और एडवांस्ड सेल्फ लर्निंग को इनिशिएट करने में। और इसमें जो ministry of human resources development है उन्होंने बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव लिए। Government of India, A I C T यानी कि all India council of technical education जो कि स्टार्ट की गई 2016 में। और ये इन सबको सपोर्ट कर किसने किया? माइक्रोसॉफ्ट ने। देखो कोई ना कोई सॉफ्टवेयर तो चाहिए है हमारी ऑनलाइन जो टीचिंग है, लर्निंग है उसके लिए। तो यहाँ पर जो हेल्पिंग हैंड था, सॉफ्टवेयर था, वो था हमारा माइक्रोसॉफ्ट, जो कवरिंग थी उन्होंने हमारा स-, इसके swayam में जो है बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट किया था। और swayam भी किसको इन्वॉल्व करता है? मूक को इन्वॉल्व करता है। IT जो प्लेटफॉर्म है उसको बिल्ड करने के लिए किया गया है, ई कंटेंट को यूज़ करते हुए।
जो swayam की कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं वो क्या हैं कि ये क्या है, वन स्टॉप वेब है, मोबाइल बेस्ड इंटरेक्टिव ई कंटेंट होता है कि जो हम मोबाइल पे भी क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं इसे। ये इंटरेक्टिव ई कंटेंट है जो कि high school to university level तक है। हाई क्वालिटी लर्निंग एक्सपीरियंस होता है। किस चीज़ को यूज़ करते हुए, मल्टीमीडिया को हम किसी भी टाइम इसको यूज़ कर सकते हैं एंड एनीवेयर, कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। और जो हमारा सिस्टम है उसको किस तरह से अलो किया गया है कि हम इजीली असेस कर पाएँ, मॉनिटर कर पाएँ और सर्टिफिकेशन, ये सब इनमें इंक्लूड होती हैं। पीयर ग्रुप इंटरेक्शन होता है, डिस्कशन होते हैं इसमें, ऑनलाइन डाउट सेशंस होते हैं और ये बहुत ही हाइब्रिड मॉडल है जो डिलीवर करता है क्वालिटी ऑफ क्लासरूम टीचिंग। इसके जो हमारा swayam है उसके फोर क्या हैं, क्वाड्रेंट अप्रोचेज हैं और वो हमारी क्या है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो हमने आई थिंक मूक में भी पढ़ी थी, e tutorial, e content, web resources and self assessment. ये हमारे चार क्या हैं इसकी, जो कि non technical post graduate education के लिए है। उसके बाद सी ई सी जो अंडर ग्रेजुएट एजुकेशन के लिए है, N C E R T and I N I O S जो कि स्कूल एजुकेशन के लिए है, इग्नू जो स्कूल स्टूडेंट आप सबको पता है डिस्टेंस एजुकेशन जो प्रोवाइड करता है, आई I am B जो मैनेजमेंट स्टडीज़ के लिए है, और कुछ है टी टी पी यानी कि जो टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं। तो ये सब क्या है, swayam के कोऑर्डिनेटर्स हैं। और जो swayam है वो क्या प्रोवाइड करता है हमें, वीडियो लेक्चर के थ्रू, रीडिंग जो मटेरियल है वो प्रोवाइड कराता है, उसको हम डाउनलोड भी कर सकते हैं पीडीएफ की फॉर्म में, सेल्फ असेसमेंट और क्विजेज प्रोवाइड कराता है जो हमने अभी पढ़े थे क्वाड्रेंट्स। तो ये कुछ इसकी करेक्टरिस्टिक्स थी और कोऑर्डिनेटर थे जो swayam के हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। फोर मेन जो फंक्शंस हैं वही जो हमने अभी पढ़े कि वीडियो लेक्चर प्रोवाइड कराए जाते हैं, reading material, self assessment, online discussion होता है। इसकी कुछ कैटेगरीज होती हैं, swayam की कुछ कैटेगरीज होती हैं जिन जिन पर ये वर्कआउट करता है। Education, engineering, architecture, planning, general, humanities, library and information science, management, mathematics, open design school, इन पर ये क्या करता है, जो वर्कआउट करता है। ये कुछ कैटेगरीज हैं swayam की। और swayam जो है अवेलेबल होता है कि कहाँ कहाँ, through the Android mobile app, Google Play पे, आईओएस पे, which can be downloaded by anyone aspiring to pursue high studies through the MOOCs. तो इसमें जो है स्टूडेंट जो है रजिस्टर करा सकता है अपने आप को एक लर्नर की तरह, एक स्टूडेंट की तरह। और कहाँ से कहाँ तक, ये नाइन्थ क्लास से लेकर हमारी पोस्ट ग्रेजुएशन तक होती है, यानी कि जो करिकुलम बेस्ड कोर्सेज कंटेंट होते हैं वो स्कूल एजुकेशन से लेकर हमारी पोस्ट ग्रेजुएशन तक कवर किए गए हैं इसमें। और इसमें क्या होता है, जो स्वयं है उसमें स्किल्ड बेस्ड कोर्सेज भी इंक्लूड किए गए हैं, एडवांस करिकुलम, प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन, इन सबको इंक्लूड किया गया है। उसके बाद हम बात करते हैं इसके स्कोप की, कि ये क्या-क्या स्कोप रखता है। अब जो स्कोप में बात करते हैं हम करिकुलम बेस्ड कोर्स कंटेंट, यानी कि कौन-कौन से कोर्सेज को और कंटेंट को कवर करता है ये। ये बहुत सारे कंटेंट को कवर करता है, जैसे arts, science, commerce, performing arts, social science, humanities, engineering, technology, law, medicine, agriculture etcetera. जो भी हमारे हायर एजुकेशन डोमेन्स हैं, all courses to be certification ready. उसके बाद है स्कूल एजुकेशन, यानी कि जो स्कूल एजुकेशन है नाइन टू ट्वेल्व लेवल की इंक्लूड करता है, teacher training as well as teacher learning aids के साथ जो लर्नर्स को हेल्प कराई जाती है, उनको उनके सब्जेक्ट मैटर को समझने में उनको प्रिपेयर कराया जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, एडमिशन के लिए, प्रोफेशनल डिग्री प्रोग्राम्स में, तो ये सब कराया जाता है। उसके बाद थर्ड है कि स्किल्ड बेस्ड कोर्सेज इंक्लूड किए गए हैं, जैसे कि जो कि कवर करता है बहुत post higher secondary school skills, जो कि प्रेजेंटली डोमेन है हमारा, और जो कि पॉलिटेक्निक्स हैं जो हमारा प्रेजेंटली, एज वेल एज जो इंडस्ट्रियल स्किल हैं, यानी कि जैसे जो सेक्टर स्किल्स हैं उनके बारे में उनको इन्वॉल्व करता है। उसके बाद एडवांस करिकुलम, यानी कि जो प्रोफेशनल सर्टिफिकेशंस हैं उनको इसमें इंक्लूड किया गया है। जो हमारा सी बी सी एस, जो कि हम आगे किसी लेक्चर में डिस्कस करेंगे, वो क्या करता है, इनकी डिमांड्स को कंप्लीट करता है। जो स्कीम्स आती हैं हायर एजुकेशन की, डोमेन्स की, उनकी जो डिमांड्स हैं उनको कंप्लीट करने में, फुलफिल करने में हेल्प करता है in India at the under graduate level. उसके बाद हम बात करते हैं उसके बाद हम बात करते हैं swayamprabha की। ये भी क्या है, सेम डे उसी दिन लॉन्च हुआ था, प्रेसिडेंट जो है हमारे उन्होंने किया था। swayamprabha एक बहुत ही इनोवेटिव और नई तरीके से इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसमें कि ग्रुप किया गया था thirty two D T H channels को। डी टी एच क्या होते हैं, डी टी एच देखो अगर ये शॉर्ट फॉर्म है तो ऑब्वियसली इसकी फुल फॉर्म तो होगी। तो डी टी एच का मतलब होता है डायरेक्ट टू होम, तो हमारे घरों तक ये फैसिलिटीज पहुंचाई गई थी टीवी के थ्रू। और इसका मेन एम क्या था, हाई क्वालिटी एजुकेशनल प्रोग्राम्स जो हैं वो लर्नर्स तक पहुंचाना, और वो भी कैसे, हाई क्वालिटी से, और बिल्कुल किस बेस पे, twenty four hour of the week, मतलब कि वीक में पूरे हफ्ता और पूरे हफ्ते के हर चौबीस घंटे में, तो दिन के चौबीस घंटे ये प्रोग्राम चलेगा। तो और इस।
ट्वेंटी फोर आवर्स का जो न्यू कंटेंट है वो अपलोड किया जा सके, टेलीकास्ट किया जा सके, ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। इसीलिए ये फॉर्मूला अपनाया गया था कि चार घंटे जो है एटलीस्ट हर दिन नया कंटेंट डाला जाएगा और उसको पांच बार रिपीट किया जाएगा पूरे दिन में, और जो स्टूडेंट है वो अपने टाइम के हिसाब से, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से वो टाइम को चूज़ करके और उसको follow कर सकता है। ठीक है, जो चैनल्स हैं जिन्होंने इसको अपलिंक किया उसमें सबसे हमारा मेन है जो बा-, जो बाइसेक, जो कि गांधीनगर में क्या था, सिचुएटेड। उसके बाद वही जो हमारे कोऑर्डिनेटर्स थे swayam के, वही यहाँ पर हमारे जो है कोऑर्डिनेटर एज अ कंटेंट जिन्होंने प्रोवाइड कराया, जैसे कि N P T E L, I I Ts, U G C, C E C, IGNOU, N C R T, N I O S, इन जो कि हमारे कोऑर्डिनेटर का वर्क किया है swayamprabha में भी। उसके बाद हम बात करते हैं जो ऑब्जेक्टिव थे कि कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव रखे, swayamprabha क्यों इंट्रोड्यूस किया गया, क्या-क्या ऑब्जेक्टिव थे इसके, कि हाई क्वालिटी की एजुकेशन प्रोवाइड कराई जा सके, स्कूल एजुकेशन है उसको बहुत इजीली असेस किया जा सके, हायर एजुकेशन में बच्चों को अच्छी डेवलपमेंट का मौका मिल सके, लाइव क्लासेस उनको प्रोवाइड कराई जा सके, करिकुलम बेस्ड कोर्सेज यानी कि जो एन सी आर टीज़ है, सिलेबस है, उसको follow कर, करते हुए करिकुलम बेस्ड कोर्सेज को अपलोड किया जा सके, टेलीकास्ट किया जा सके, जिससे लर्नर्स की डेवलपमेंट बहुत अच्छे से हो सके और नेशन की डेवलपमेंट में हेल्प हो सके। बच्चों को कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयार कराना, ये सब इसके क्या थे ऑब्जेक्टिव। उसके बाद इसके तीन पिलर्स की बात की जाती है कि swayamprabha जो है वो तीन पिलर्स पर खड़ा है। इसके तीन पिलर्स हैं, क्या है, असेस, इक्वालिटी और क्वालिटी। असेस मतलब पहुंच, कि हर एक बच्चा एजुकेशन तक पहुंच सके। उसके बाद इक्वालिटी कि निष्पक्षता हो, सबके पास इक्वल अपॉर्चुनिटी हो, हर एक लर्नर को सेम मौका मिले कि वो चीज़ों को लर्न कर सके। उसके बाद बात करते हैं क्वालिटी की, कि गुणवत्ता, कि क्वालिटी वाली एजुकेशन प्रोवाइड किया की जा सके, हाई लर्निंग स्टाइल, इन सबको देखते हुए इतने अच्छे तरीके से जो है कंटेंट बनाया गया जो कि हाई क्वालिटी का है। swayamprabha ने ये बहुत ही अच्छा वर्क किया था और जो इनका कंसेप्ट था, जो फॉर्मूला था फोर आर वाला, वो भी बहुत अच्छा था और उसको रिपीट करना ताकि बच्चा अपनी, अपने हिसाब से, अपने टाइम के हिसाब से उसको जो टेलीकास्ट है उसको देख सके और समझ सके। ये हमारा था swayam और swayamprabha। इसको एक टॉपिक ना समझे, इसको अपनी रियल लाइफ समझते हुए इसको ध्यान से समझे। इवन इसकी जो साइट है उस पर विजिट कीजिए, उसके बाद देखिए कि एक्चुअल में ये है क्या, क्या सिस्टम है, और हो सके तो रजिस्टर भी कीजिए जिससे कि इसका आपको भी जो है बेनिफिट मिल सके। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में अपने किसी नए टॉपिक के साथ। सो जब तक याद करते रहिए और टच में रहिए लर्निंग के।